नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? ईश्वर करे आप सभी स्वस्थ होंगे। मुझे पता है कि आप कन्फ्यूजन में होंगे। कन्फ्यूजन इस बात का कि इस साल यानी कि दो हज़ार उन्नीस में जो हरतालिका व्रत है, हरतालिका तीज है, वो किस दिन करना है। कुछ लोग कह रहे हैं कि एक सितंबर को करना है, कुछ लोग कह रहे हैं दो सितंबर को करना है। अगर आपको भी इस प्रकार का कन्फ्यूजन है तो इस वीडियो को अंत तक देखें और अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। और अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है यानी कि jyotish mantraa सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब भी कर लें। तो जैसे कि आपको पता है कि हरतालिका तीज जो है वो भाद्रपद की शुक्ल पक्ष की तृतीया यानी तीसरी जो तिथि होती है उसको मनाई जाती है और इसको हरतालिका तीज कहते हैं। कहीं कहीं इसको तीजा भी कहा जाता है और कुछ जगहों पर इसे गोरी तीज या गोरी तीजा भी कहा जाता है। हरतालिका तीज करवा चौथ के समान ही बहुत ही महत्वपूर्ण और प्रभावशाली तथा अत्यंत कठिन व्रत है, जिसे सुहागिन महिला करती है और हरतालिका तीज को कुंवारी कन्या भी कर सकती है। चलिए हम बात कर लेते हैं कन्फ्यूजन की। कन्फ्यूजन ये है कि दो तारीख या एक तारीख, एक सितंबर या दो सितंबर। तो हमारे हिंदू शास्त्रों के अनुसार उदयकाल तिथि को ही सर्वोत्तम या पूर्ण तिथि मानते हैं। उदयकाल तिथि का मतलब होता है जिस तिथि में सूर्य उदय हुआ हो उसको उदयकाल तिथि कहते हैं। तो एक तारीख को तो जो सूर्य उदय होगा वो दूज में होगा और आठ बज के अट्ठावन मिनट से तीज लगेगी यानी तीजा लगेगा। ठीक है, तो आपको अगर पूजा करनी है, एक तारीख को अगर पूजा करनी है तो आप नौ बजे के बाद करें। ये तो हो गई पहली कंडीशन। दूसरी कंडीशन ये है कि तीजा का व्रत जो होता है वो हस्त नक्षत्र में ही उचित माना जाता है और हस्त नक्षत्र एक तारीख को दो बज के उनसठ मिनट यानी करीबन तीन बजे से स्टार्ट होगा। तो अगर आप एक तारीख को पूजा करना चाहते हैं तो आपको तीन बजे के बाद पूजा करना है, लेकिन तीन बजे के बाद मुहूर्त अच्छे नहीं है। तो अगर आप चाहते हैं कि एक तारीख को ही आपको पूजा करना है तो आप तीन बजे से थोड़े से पहले से आप पूजा स्टार्ट कर सकते हो, फिर इसके बाद कभी तक भी पूजा चल सकती है। ये तो हो गया एक तारीख की बात। अब हम बात कर लेते हैं दो तारीख की। अब दो तारीख की अगर बात करते हैं तो दो तारीख को जो उदयकाल तिथि है वो तीजा है, जो कि हमारी कंडीशन के हिसाब से सही बैठती है। ठीक है, लेकिन वो तीजा जो है वो सिर्फ आठ बज के अट्ठावन मिनट तक ही है, सुबह आठ बज के अट्ठावन मिनट तक ही है। इसके अंदर अंदर आपको पूजा करनी पड़ेगी। और दूसरी कंडीशन ये है कि उस दिन हस्त नक्षत्र एक बज के छब्बीस मिनट तक है। तो देखा जाए तो आप एक बज के छब्बीस मिनट के पहले पहले भी अपनी तीजा की पूजा कर सकते हो दो तारीख को। तो ये दो कंडीशन है जिसके कारण इस साल इतना कन्फ्यूजन बना हुआ है। कुछ पंडित इसको एक तारीख का बोल रहे हैं, कुछ पंडित इसको दो तारीख का बोल रहे हैं। अगर मेरी माने या मेरे मतानुसार अगर आपको काम करना है या आपको पूजा करना है तो आपको दो तारीख यानी दो सितंबर को तीजा रखना चाहिए। उस, उस दिन दोनों कंडीशन हो सकती है कि आपको हस्त नक्षत्र भी मिलेगा, साथ में उदयकाल तिथि भी मिलेगी, दोनों ही मिल जाएगी आप अगर एक बज के छब्बीस मिनट से पहले पहले कर लेते हो तो।
तो ये हुआ कन्फ्यूजन। मुझे लगता है कि ये कन्फ्यूजन आपका दूर हो गया होगा। चलिए अब मैं आपको मुहूर्त भी बता देता हूँ, दोनों दिन के मुहूर्त, एक तारीख यानी एक सितंबर के भी और दो सितंबर के भी। अगर आप एक सितंबर को करना चाहते हैं तो आपको दोपहर दो बज के उनसठ मिनट से पूजा स्टार्ट कर देनी है, यानी कि ऐसा नहीं है कि तीन से आगे निकल जाए, क्योंकि अगर तीन के बाद अगर पूजा स्टार्ट करेंगे तो चौगड़िया यानी मुहूर्त खराब हो जाएगा, और मुहूर्त खराब हो जाएगा उसमें पूजा करने का मतलब नहीं रहता है। It means आप अपनी पूजा का जो स्टार्ट है वो कम से कम दो बज के अट्ठावन मिनट से स्टार्ट कर दें। उसके बाद चाहे आप चार घंटे पूजा करिए उसकी कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन आप दो बज के अट्ठावन मिनट से आप अपनी पूजा शुरू कर दें। और अगर आप दो तारीख को यानी दो सितंबर को तीजा का व्रत रखना चाहते हैं तो आपको आठ सुबह आठ बज के पचपन मिनट से दस बज के अट्ठावन मिनट के बीच में कभी भी आप पूजा कर सकते हो। मुझे आशा है कि आपका ये कन्फ्यूजन दूर हुआ होगा। अगर इसके बाद भी आपको किसी प्रकार का कोई कन्फ्यूजन है, कोई बात आपको बतानी है या आपको पूछनी है तो आप कमेंट्स के थ्रू पूछ सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक नए विषय के साथ। तब तक आप रहिए खुश और मुझे दीजिए आज्ञा। जय हिंद।